जिस दिन मोदी करेंगे राम मंदिर का उद्घाटन, उसी दिन देश को देंगे दूसरी सबसे बड़ी सौगात, बदल जाएगा इतिहास, खुशी से झूम उठेंगे करोड़ों सनातनी। मोदी के गुरु ने कान में जो कहा वो सच करके दिखाएंगे, भगवान राम को सबसे बड़ा मान दिलाएंगे। आप भी लिख दो जय सिया राम। बंद आंखों से रामभद्राचार्य ने दुनिया देखी, रामचरितमानस भगवत गीता को कंठस्थ किया और अब खुले मंच से मोदी के सामने कर दी ऐसी मांग जिसे पूरा करते ही भारत बन जाएगा हिंदू राष्ट्र। 22 जनवरी, ये तारीख नोट कर लीजिए, दीवारों पर लिखकर टंगवा लीजिए। इस दिन इतिहास बनेगा, पूरी दुनिया राममय हो जाएगी जब भगवान राम के सबसे अनन्य भक्त रामलला को उनके स्थायी निवास पर विराजेंगे। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के बीच मोदी के गुरु ने उनसे ऐसी मांग कर ली है जिसे पूरा करने के लिए मोदी 22 जनवरी का दिन ही चुन सकते हैं। एक ऐसी मांग जिसके पूरा होते ही भले ही भारत औपचारिक तौर पर हिंदू राष्ट्र ना हो, लेकिन पूरी दुनिया भारत को हिंदू राष्ट्र कहने लगेगी। मोदी पल भर में इतिहास रच देंगे और विरोधी देखते रह जाएंगे। मोदी के गुरु जगत गुरु रामभद्राचार्य ने गुरु दक्षिणा में ऐसा क्या मांग लिया जो चारों तरफ तालियों की गूंज सुनाई देने लगी। मोदी भी मंच पर गंभीरता से सोचने लगे और कानों कान भरोसा दिलाया कि गुरु की गुरु दक्षिणा जल्द पूरी होगी। लेकिन पहले इन तस्वीरों को देखिए। सीने से लगाया, फिर हाथ पकड़कर मंच तक ले गए। जगत गुरु रामभद्राचार्य और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुलाकात का भावुक पल देख हर कोई ताली बजाने लगा। इसी मौके पर रामभद्राचार्य ने मोदी के कान में कुछ ऐसा कहा जिसके बाद प्रधानमंत्री भी मुस्कुराने लगे। पीएम मोदी chitrakoot में रामभद्राचार्य की रचित किताबों का विमोचन करने पहुंचे थे। प्रधानमंत्री बनने के बाद मोदी पहली बार chitrakoot गए, संतों का आशीर्वाद लिया। प्रधानमंत्री मोदी ने मंच से अष्टाध्यायी भाष्य, रामनंदाचार्य चरितम और भगवान श्री कृष्ण की राष्ट्र लीला किताब का विमोचन किया। तीनों किताबें जगत गुरु रामभद्राचार्य की हैं। इसके बाद मंच से ही जगत गुरु रामभद्राचार्य ने कहा, अभी मुझे मोदी जी ने कहा वजन घटाइए, मैं क्या करूं? मैं उठने के बाद 2 लाख राम नाम जप करता हूं, इसके बाद लिखता हूं, मुझे समय ही नहीं मिलता है। अभी रामचरितमानस के 9 खंड मुझे लिखने हैं। मैं प्रधानमंत्री से यही कहूंगा कि किसी भी प्रकार से रामचरितमानस को ही राष्ट्रीय ग्रंथ होना चाहिए। मोदी अक्सर अपने अचानक और बड़े फैसले लेने के लिए जाने जाते हैं। मोदी कब कौन सा कदम उठा ले कोई नहीं जानता। उनके लिए राष्ट्र प्रेम, राष्ट्रहित सर्वोपरि है। लेकिन अब जब मोदी के गुरु जगत गुरु रामभद्राचार्य ने रामचरितमानस को राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित करने की मांग की है, तो हो सकता है कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा वाली तारीख यानी 22 जनवरी को मोदी लगे हाथ रामचरितमानस को राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित कर दे। अगर ऐसा हुआ तो ये करोड़ों सनातनियों के लिए गर्व का मौका होगा और पूरा हिंदुस्तान खुशी से झूम उठेगा। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जाने के ठीक बाद एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए रामभद्राचार्य ने बताया कि मैंने मोदी के कान में विजयी भाव कहा, यानी 2024 में एक बार फिर आप ही प्रधानमंत्री बने। दोस्तों, क्या आप भी रामचरितमानस को राष्ट्रीय ग्रंथ देखना चाहते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वैसे कुछ लोग भगवत गीता को भी राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित करने की मांग करते हैं। रामचरितमानस या भगवत गीता, आप किसे राष्ट्रीय ग्रंथ देखना चाहते हैं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें।